नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर Khoj Khabar कार्यक्रम। इससे पहले कि हम बात करें चुनावों की, जिन चुनावों की घोषणा हुई है, राज्यों में अलग-अलग चरणों में चुनाव हो रहा है, उससे पहले बहुत ज़रूरी है याद करना भारत के क्रांतिकारी कवि, चिंतक, विचारक संत रैदास को। और यह ज़रूरी इसलिए भी हो जाता है कि अक्सर लोग पूछते हैं कि सच को इतनी बेबाकी से कहने का साहस इन तमाम लोगों को कहाँ से मिलता है। शायद वे नहीं जानते कि भारत की परंपरा कबीर से होते हुए, रैदास से होते हुए अनगिनत ऐसे विचारकों से मिली हुई है जिन्होंने अपने अपने दौर में बहुत मजबूती से सच को कहा, बिना हिचकिचाए, बिना यह सोचे कि इसका परिणाम क्या होगा। आज संत रैदास की जयंती है और उन्हें जब हम याद करते हैं आज, तो सबसे पहले याद आते हैं देश के किसान, देश के अन्नदाता, जो आज नब्बे दिन से अधिक हो गए, तीन महीने से देश की राजधानी में चारों तरफ बैठे हुए हैं, लाखों की तादाद में किसान हैं। और सिर्फ यही नहीं, पूरे के पूरे भारत में अलग-अलग जगह महापंचायतें हो रही हैं, बैठकें हो रही हैं, जहां किसान बड़ी संख्या में आकर मोदी सरकार से सीधे-सीधे सिर्फ एक सवाल पूछ रहे हैं कि उन्हें ये तीन कृषि कानून नहीं चाहिए, इन्हें वह तुरंत वापस लें। और ऐसे में आज जो लोग और कम से कम सत्ता में बैठे लोग संत रैदास को याद करने का बात कह रहे हैं, उस पर ट्वीट कह रहे हैं, विज्ञापन दे रहे हैं, इन तमाम लोगों को संत रैदास का एक दोहा मैं सुनाना चाहूंगी और चाहूंगी कि कम से कम आज की तारीख में विदेश के अन्नदाता को रैदास की नजरों से देखें। चाहूं ऐसा राज मैं जहां मिले सबको अन्न, छोटे बड़े सब सम बसें, रैदास रहे प्रसन्न। पूरा देश जानता है कि पांच राज्यों में चुनाव होने जा रहे हैं और इन पांच राज्यों में सबसे बड़ा दांव कहां लगा है, शायद यह आप भी जानते होंगे और हम भी जानते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि किस तरह से पश्चिम बंगाल को फतह करने का बीड़ा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर Amit Shah ने उठा रखा है और बाकी उनकी टीम भी वहां पहुंच चुकी है, पहुंच रही है। ये जो चुनाव की तारीखों की घोषणा हुई है, यह अपने आप में भी ऐतिहासिक है। संभवतः पहली बार हो रहा है कि एक राज्य में, जो बहुत छोटा सा राज्य है पश्चिम बंगाल, वहां आठ चरणों में चुनाव कराया जा रहा है।
हैरानी की बात यह है कि Tamil Nadu में जहां एक चरण में चुनाव है, Assam में तीन चरण में चुनाव है, केरल और पुडुचेरी सहित बाकी जगहों पर एक एक चरण में चुनाव है, वहीं पर पश्चिम बंगाल में आठ चरणों में चुनाव की घोषणा हुई है और इसे लेकर संदेह जताया जा रहा है और संदेह की अपनी जमीन है। यह सवाल इसलिए भी उठ रहा है कि पश्चिम बंगाल में अगर आठ चरणों में चुनाव होगा तो उस चुनाव से फायदा किसे होगा। वहां पर कमान अभी टीएमसी के पास है, तृणमूल कांग्रेस वहां सरकार चला रही, Mamta Benerjee वहां की मुख्यमंत्री रही हैं। सवाल यह है कि अगर Mamta Benerjee को यह लग रहा है कि यह आठ चरणों में जो चुनाव कराने की कोशिश है, जो घोषणा हुई है, यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री Amit Shah और भाजपा को फायदा पहुंचाने वाली है, तो क्या इसमें दम है? वह आखिर ऐसा क्यों कह रही हैं? और उधर से लगातार पश्चिम बंगाल को जिस तरह से निशाने पे लिया गया है, उसका अर्थ क्या है? एक बात तो बहुत जो तार्किक है, जो खुलकर सामने आ रही है कि जब पूरे देश में सात चरणों में चुनाव हो सकता है, जी हाँ, 2019 में देश में जो लोकसभा चुनाव हुए थे वो सात चरणों में हुए थे, तब महज एक राज्य आठ चरणों में चुनाव के लिए क्यों तैयार किया जा रहा है? इसकी वजह क्या है? क्या इसकी वजह यह है कि अलग-अलग चरणों में चुनाव से भाजपा को फायदा होता है, प्रचार में फायदा होता है? क्योंकि यहाँ देखना बहुत दिलचस्प ये है, जिसे वहाँ मुख्यमंत्री Mamta Benerjee ने भी रखा, अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा, सबके सामने इस बात को शेयर भी किया कि एक जिले में एक जिले में तीन-तीन चरणों में चुनाव है, जो अपने आप में बहुत ही अजूबा बात है। और Mamta Benerjee खुलेआम कहती हैं कि साउथ 24 परगना में आखिर क्यों इतने चरणों में चुनाव हो रहा है? क्या इसकी वजह यह है कि हम वहां मजबूत हैं? ये जो सारा का सारा खेल चल रहा है, जिसकी कुछ भनक हमें उस समय भी मिली थी जब हम बिहार में गए थे। बिहार चुनाव में भी यह सवाल एक बहुत बड़े सवाल के तौर पर उठा था कि इतने चरणों में जो चुनाव होता है, इससे फायदा किसे होता है। और यहाँ पर तो परिणाम ही दो मई को आएंगे। इतना लंबा जो पूरा का पूरा प्रोसेस है, इस प्रोसेस से क्या मतदाता को फायदा है, चुनावी पार्टियों को फायदा है, जो बड़ी पार्टियां हैं उनको फायदा है? आखिर यह क्यों किया जा रहा है? इस संदर्भ में यह भी याद रखना जरूरी है कि जिस तरह से भाजपा का ग्राफ पश्चिम बंगाल में बढ़ा है, उसे लग रहा है कि वहां ध्रुवीकरण करके उसे फायदा होगा।
आपको याद दिला दें कि 2011 में जब वहां चुनाव हुआ था विधानसभा का, उस समय भाजपा को वहां पर कोई सीट नहीं मिली थी। 2016 में तीन सीटें मिली और 2019 में जो लोकसभा चुनाव हुआ वहां पर 42 लोकसभा सीटों में से 18 सीटें भाजपा ने हासिल की। वोट प्रतिशत चालीस दशमलव छः चार था। यह ग्राफ जो बढ़ रहा है, यह भाजपा को निश्चित तौर पर बहुत हौसला देने वाला ग्राफ है और शायद यही वजह है कि चुनाव का जो इतना लंबा कार्यक्रम वहां रखा गया है, इसके पीछे एक बड़ी राजनीतिक हित काम कर रहे होंगे। नौजवान कार्यकर्ता, क्लाइमेट एक्टिविस्ट Disha Ravi को जब जमानत मिली, उसके बाद से इस बात की आशा बंध रही थी, इस बात पे खबरें आ रही थी कि क्या जो दलित एक्टिविस्ट हैं, लेबर एक्टिविस्ट नौदीप, नौदीप कौर, क्या उनको भी जमानत मिलेगी? और एक अच्छी खबर यह आई कि उनको जमानत मिली। और हमने देखा कि ये जो देश की बहादुर बेटी है, यह जमानत मिलने के बाद किस तरह से कहती है कि इसे सीधे किसानों के बीच जाना है। किसान और मजदूरों के बीच काम करने वाली नौदीप के हौसले बहुत बुलंद हैं।
तो किसान बिना वजह से ज़्यादा बैठे नहीं है, किसी का मन नहीं करता सड़कों पर बैठने का, तो किसान अपनी मांग को लेकर बैठे हैं। तो जो भी लोग हैं उनको भी बोलना चाहिए उनके हक के लिए, ताकि वो अपने घर जा पाएँ और वो रास्ता खुल पाए। जिन लोगों को लग रहा है कि रास्ता जाम हो गया या कुछ भी जाम हो गया है, तो उनके हकों के लिए आप भी बोलो ताकि उनको अपने मांग पूरी करके।
नौदीप ने जिस तरह से जेल से बाहर आने के बाद तमाम लोगों के सामने बातें रखी और बहुत मजबूती से कहा कि वह जो कर रही थी वही आगे करती रहेंगी और किसानों के लिए बड़े पैमाने पर काम करेंगी। शायद यही नौजवान पीढ़ी देश को बहुत मजबूती से आगे बढ़ाने के लिए तत्पर है। वहीं चिंता की बात यह है कि उनके साथी शिव कुमार, जिनके बारे में खबरें आई हैं, जिससे पता चला है कि उन्हें भी बहुत प्रताड़ना दी गई, दो दो फ्रैक्चर हैं, नाखून उखाड़ लिए गए, बहुत क्रिटिकल स्थिति है उनकी, वो बंद हैं अभी जेल में, उन्हें अभी तक जमानत नहीं मिल पाई है। और शायद यह बड़ा सवाल इस समय इसलिए भी बना हुआ है कि दोनों ही दलित मूल के हैं और दोनों ही श्रमिकों के बीच काम कर रहे थे। साथ ही साथ श्रमिकों और किसानों को जोड़ने के लिए लंबे समय से सक्रिय थे। यहाँ पर एक बार फिर रैदास का वह दोहा याद आता है, जिसे आज हो सकता है बहुत से लोग अलग-अलग संदर्भों में याद कर रहे हों, लेकिन जब हम नौदीप को देखते हैं, जब हम शिव कुमार को देखते हैं या इस तरह के तमाम एक्टिविस्ट को देखते हैं जिनको निशाने पे सरकारें इसलिए भी लेती हैं क्योंकि उनके साथ जुड़ी हुई जाति भी उन्हें परेशान करती है, वहां पर रैदास का यह दोहा, जाति जाति में जाति है जो केतन के पात, रैदास मनुष्य न जुड़ सके जब तक जाति न जात। इन तमाम घटनाक्रमों के बीच एक बहुत दिलचस्प घटनाक्रम और हुआ है। हमारे सामने आया है कि किस तरह से संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार उच्चायुक्त मिशेल बैचलेट ने बहुत सख्त शब्दों में भारत सरकार की आलोचना की है। उन्होंने किसानों के पक्ष लेते हुए कहा है कि किसानों की जो मांग है वह वाजिब मांग है, इसे सुना जाना चाहिए। और साथ ही साथ उन्होंने पत्रकारों पे जो राष्ट्रद्रोह का मुकदमा लगाया गया, मीडिया घरानों पे जो एक गाज गिराई जा रही है, इसके खिलाफ भी अपनी आवाज़ मुखर की है। इसके बरक्स भारत सरकार ने कहा है कि यह भारत का अंदरूनी मामला है और उनकी जो समझदारी है, उनकी समझदारी पूरी नहीं है। उनका कहना है कि उनका जो ऑब्जर्वेशन है वह पूरा ऑब्जर्वेशन नहीं है, उसमें ऑब्जेक्टिविटी और इम्पार्शलिटी की कमी है। यह बहुत दिलचस्प घटनाक्रम है, वो भी ऐसे समय जिस समय भारत सरकार यह बताने की कोशिश कर रही है कि किसानों का जो आंदोलन है उसमें अंतर्राष्ट्रीय साजिश शामिल है। किसानों का जो आंदोलन है उसके समर्थन में जो विदेशों से लोग जुड़े हुए हैं वह एक साजिश के तौर पर भारत सरकार को दिखाई दे रहे हैं। और हम सब जानते हैं कि देश की राजधानी दिल्ली से लेकर तमाम जगहों पर पत्रकारों, मीडिया घरानों, सोशल एक्टिविस्ट पर जो हमले हो रहे हैं उनकी निगरानी हो रही है, वहाँ तक स्पेशल ब्रांच के लोग जो पहुँच रहे हैं। इसकी वजह, बहुत बड़ी वजह यह है कि वह किसानों के पक्ष में या सच के पक्ष में खड़े हुए हैं। ऐसे में एक अच्छी खबर और आई है। वह अच्छी खबर यह है कि भारत में बहुत लंबे समय से सूचना के अधिकार, पारदर्शिता के लिए काम करने वाली अंजलि भारद्वाज को पुरस्कृत किया गया है। उन्हें अमेरिका की सरकार ने जो 12 चैंपियंस घोषित किए हैं, जो ट्रांसपेरेंसी और एंटी करप्शन लड़ाई लड़ रहे हैं, उनमें से अंजलि को चुना है। हम पहुंचे अंजलि के पास और जानने की हमने कोशिश की कि आखिर ऐसे मुश्किल दौर में इस पुरस्कार के क्या मायने हैं और वह कैसे देखती हैं इस पुरस्कार का इस समय मिलना। अंजलि, सबसे पहले न्यूज़ क्लिक की तरफ से आपको बधाई। आपको ऐसे संकट के समय पुरस्कार मिला और एक ऐसे काम के लिए जिस पर निश्चित तौर पे सभी देश को, जितने देशवासी हैं उनको गर्व है कि सूचना का अधिकार, पारदर्शिता और भ्रष्टाचार से लड़ाई, मुझे लगता है इस पे किसी को अंतर नहीं होना चाहिए कि ये लड़ाई होनी ज़रूरी है। आ, ये बताएं कि कैसे देखती हैं इस पुरस्कार को और क्या महत्व आपको लगता है?
भाषा धन्यवाद। और मुझे लगता है कि जो पुरस्कार है ये एक तरह से रिकग्निशन है जो सामूहिक संघर्ष चला है हमारे देश में पारदर्शिता के लिए, सूचना के अधिकार के लिए और जवाबदेही के लिए। आफ्टर ऑल डेमोक्रेसी में लोकतंत्र हम अपने आप को कहते हैं, तो लोकतंत्र को जो एक चीज़ डिफाइन करती है वो है कि लोगों के पास अधिकार होना चाहिए सवाल पूछने का सरकार से। और ये जो पूरी मुहिम चली है हमारे देश में सूचना के अधिकार के लिए, सरकार को जवाबदेह बनाने के लिए, मुझे लगता है ये पुरस्कार जो है उसी पूरे सामूहिक संघर्ष का एक तरह से रिकग्निशन है।
सवाल जनता किससे पूछ रही है?
देखिए, सवाल लोकतंत्र में जनता जिस जो भी पावर यील्ड करते हैं, जो सत्ताधारी हैं, उनसे पूछती है। और जो सूचना का अधिकार कानून है हमारे देश का, वो पूरे विश्व में one of the most progressive laws माना जाता है, क्योंकि वो तीनों न्यायपालिका, कार्यपालिका और विधायिका को कवर करता है। तो अधिकार है हमें सरकार से पूछने का, अपनी न्यायपालिका से पूछने का भी, और जो विधायक हैं, जो सांसद हैं, उनके बारे में भी सवाल पूछने का अधिकार है और ज़रूरी है, क्योंकि सूचना के बगैर, और ये तो सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है कि आर्टिकल 19 से हमारी सूचना का अधिकार आता है, हमारी पारदर्शिता का अधिकार आता है, क्योंकि आर्टिकल 19 हमारी फ्री स्पीच और एक्सप्रेशन का अधिकार है। अगर मुझे सूचना नहीं है तो मैं बोलने की आज़ादी को, अभिव्यक्ति की आज़ादी को कैसे इस्तेमाल करूंगी? तो ये बहुत मौलिक अधिकार है हमारा और खुशी है कि थोड़ा रिकग्निशन इसे मिला है आज के संदर्भ में, जब बोलने की आज़ादी पर, अभिव्यक्ति की आज़ादी पर, सवाल पूछने की आज़ादी पर अंकुश लगाने की कोशिश है और प्रताड़ित किया जा रहा है ऐसे लोगों को जो सूचना मांगते हैं और जो सवाल पूछते हैं पावर में, जो सत्ता में बैठे हैं उनसे, और सारे ऐसे इंस्टीट्यूशंस को भी प्रताड़ित किया जा रहा है, उन पे प्रहार है जो कि सरकार को जवाबदेह बनाते हैं।
इन तमाम सवालों के बीच देश का नौजवान यह जानना चाहता है कि जब सब कुछ हो रहा है, चुनाव हो रहे हैं, रथ यात्राएं निकाली जा रही हैं, लाखों की तादाद में भीड़ जुट रही है, कभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उसको संबोधित कर रहे हैं, कभी गृह मंत्री, कभी नड्डा, तमाम लोग, ऐसे में उन्हें पढ़ने क्यों नहीं दिया जा रहा? सब कुछ नॉर्मल हो गया है तो फिर स्कूल कॉलेज क्यों नहीं खुल रहे? यह बहुत अजीब बात हो रही है देश में कि छात्र अपने अपने कैंपस पहुंचकर वहां अपील कर रहे हैं कि सरकार हमें पढ़ने दो, हम पढ़ना चाहते हैं। और दूसरा सवाल वह पूछ रहे हैं, सरकार हमें नौकरी दो।
हमें नौकरी चाहिए, हमारे दो हाथों को काम चाहिए, जुमले नहीं चाहिए। और शायद यह नौजवान पीढ़ी ही इस समय देश को सही दिशा में मोड़ने के लिए सक्रिय है, लगातार काम कर रही है, सच के साथ खड़ी हुई है और यही हमारी और आपकी ताकत है। और शायद ये नौजवान ही देश को सही दिशा में ले जाने के लिए पूरी मशक्कत कर रहे हैं तमाम और लोगों के साथ। शायद इनके सवाल सुने जाने बेहद ज़रूरी हैं और सच का साथ देना निर्भीकता से बेहद ज़रूरी है। इसीलिए हम आपसे अपील करते हैं कि देखिए, लाइक करिए Khoj Khabar न्यूज़ क्लिक, ताकि सच को निर्भीकता से आप तक पहुंचाने की हमारी यह कोशिश जिंदा रह सके। शुक्रिया।